केदारनाथ मंदिर में अब मोबाईल ले जाना प्रतिबंधित मंदिर समिती ने लिया फैसला उत्तराखंड में अब बाबा केदारनाथ थाम में अनर्गल वीडियो और रील बनाने वालों के खिलाफ दंडात्मक कारवाई की जाएगी क्योंकि केदारनाथ मंदिर के परिसर और गर्भगरह में कैमरा और मोबाइल ले जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। इसके लिए मंदिर परिसर में साइन बोर्ड भी लगा दिये हैं। यही नहीं, जल्द ही मंदिर में दर्शन के लिए ट्रेस कोर्ड भी लागू किया जाएगा. समिती के अध्यक्ष अजेंद्र अजय ने बताया कि बाबा केदारनात का धाम लाखों तीर थियात्रियों और श्रधालूं की आस्था और आध्यात्मिक केंद्र है. ऐसे में कई देश्विदेश के युवा अपने इंस्टाग्राम और यूट्यूब को अधिक प्रचारित करने के उद्देश से केदारनात मंदिर के अगलगल और फ्रंट में अनरगल वीडियो बनाकर वाइरल कर रही हैं. उन्होंने बताया कि इस वर्ष कई युवकों और युवतियों ने एक दूसरे को प्रपोज करने के उद्देश से इस तरह की विडियोग्राफी की. केदारनात धाम की प्रसिद्धी के कारण यह नियूज और अन्य विडियोज वाइरल भी हो जाते हैं, लेकिन अब समिती ने मंदिर परिसर में कैमरा और मोबाइल ले जाने को प्रतिबंधित कर दिया है. ताकि कोई भी इस तरह का कृत्य न कर सके. अगर कोई भी ऐसा करेगा, तो उनके विरुद्ध कानूनी कारवाई होगी. समिती के अध्यक्ष अजेंद्र ने बताया कि केदारनात धाम के मंदिर में भी ड्रेस कोड जल्द लागू किया जाएगा. उन्होंने बताया कि अध्यात्म आस्था के पवित्र के दारनात धाम में केवल अध्यात्मिक लोग ही प्रवेश करेंगे. उन्होंने बताया कि प्रसिद्धी पाने के उद्देश से वीडियो और अन्य सोशल साइट रहने वाले युवाउं युवतियों के इस तरह के कारणामे पूर्न रूप से प्रतिबंधित कर दिये गए हैं. उन्होंने कहा कि जो व्यक्तिश रधा के धाम इस तरह के अनर्गल फोटोग्राफी करेगा, उसके विरुद्ध गंडात्मक कारवाई की जाएगी. ऐसी खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद.